बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं kitchen with Amrozia. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ Mazydaar Alo ki Tikkiyan, जो बहुत मज़े की बनती हैं। बिल्कुल इजी तरीके से बताऊंगी और साथ में सिंपल सा रायता। चलें शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आलू लूँगी। दो किलो मैंने आलू लिए हैं, इन्हें मैंने उबाल लिए। अब मैं इन्हें मैश कर लूँगी। आप हाथों से भी कर सकते हैं, मेरे पास मैशर था तो मैं मैशर से कर रही हूँ। अच्छे से आपने इनको मैश करना है। ये देखें सारे मैश हो गए। अब मैं मसाले शामिल करूँगी। नमक डालूँगी डेढ़ टेबल स्पून। वैसे आप अपने जायके के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैं दो किलो आलू लिए हैं उसके हिसाब से डाल रही हूँ। लाल मिर्च का पाउडर डालूँगी एक टेबल स्पून। हल्दी डालूँगी हाफ़ टी स्पून। साथ में गरम मसाला डालूँगी वो भी एक टेबल स्पून। और साथ में फिर दोबारा से डाल रही हूँ खुश्क धनिया एक टेबल स्पून। चाट मसाला डालूँगी वो भी एक टेबल स्पून। धनिया डालूँगी और इसे हाथों से मिक्स करूँगी अच्छे से। बहुत सिंपल और इजी तरीके से मैं आपको बताऊँगी। ये सर्दियों में बहुत मज़ा आता है इसको बना के खाने में। गर्मा गर्म बनाएं, जब कोई मेहमान आए तब भी आप बना सकते हैं। घर में भी बच्चों को बना के दें, बहुत मज़े की बनती हैं। ये देखें अच्छे से मिक्स हो गया है। अब मैं एक डिश लूँगी, उसमें थोड़ा सा पानी लूँगी, हाथों को पानी लगाऊंगी और साथ में थोड़ा सा मिक्सचर लेके तो इसके गोल शेप दे लूँगी, टिक्की की शक्ल बना लूँगी। ये देखें अब एक ट्रे लूँगी, उसमें रखती जाऊँगी। दोबारा से मिक्सचर को लूँगी, उसे दोबारा से मैं गोल शेप दूँगी। ये देखें ये भी बन गई है। इसी तरह से मैं सारी तैयार करूँगी। ये देखें आधी से ज़्यादा मैंने बना ली हैं, माशाल्लाह से कितनी अच्छी लग रही हैं। ये देखें आखिरी वाली भी मैंने बना ली है। अब मैं इसे फ्रिज में रख दूँगी आधे घंटे के लिए और आपको सिंपल सा रायता बनाना सिखाऊंगी।
चलें शुरू करते हैं। आधा किलो मैं दही लूँगी, उसे मैं अच्छे से बीट करूँगी ताकि लम्स जो हैं वो ख़त्म हो जाएं। ज़ीरा हाफ़ टी टीस्पून और साथ में नमक हाफ़ टी स्पून वो डालूँगी। बिल्कुल सिंपल सा बता रही हूँ आपको, बहुत कम चीज़ों से। पुदीना डालूँगी, ये मैंने पीस लिया था, मिक्स करूँगी अच्छे से। और हमने कुछ नहीं इसमें डालना। ये देखें रायता हमारा रेडी हो गया है। अच्छे से मिक्स कर लें आप, साइड पे कर दूँगी और टिक्कियों की तैयारी शुरू करते हैं। एक तवा लूँगी, उसके ऊपर मैं घी डालूँगी। घी गर्म हो गया है। टिक्कियाँ लूँगी और दो अंडे लेके मैंने उन्हें फेंट लिया था, उसमें डिप करके मैं तवे के ऊपर डालती जाऊँगी। ये देखिए ऑयल गर्म हो गया अच्छे से। साइड चेंज करूँगी और साइड पे करती जाऊँगी। दोबारा से ऊपर टिक्कियाँ डालूँगी। बहुत मज़े की फ्राई हुई हैं। ये देखें माशाल्लाह से। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसी तरह मैं सारी फ्राई कर लूँगी। माशाल्लाह से देखें बहुत मज़े की बनी है। आप भी ट्राई ज़रूर कीजिएगा और मुझे कमेंट में बताइएगा। उम्मीद करती हूँ मेरी आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, प्रेस the bell icon. देखते रहिए kitchen with Amrozia. अल्लाह हाफिज़।